और और तुमारी चड़ी में पॉडर आज की कारवाई शुरू की जाए माइलोड इस टाइगर ने मेरे दोना मुवक्किल टाइगर जिंदा है और टाइगर स्रॉप के खलाब केस किया है पूरा ममला क्या है माइलोड ये टाइगर इनसाब चाता है अच्छा रुको टाइगर जी पहले आप बताओ कि आपका बकिल कौन है जज साब मेरे डर के मारे मुझे कोई बकिल नहीं मिला अच्छा बहुत ना इंसाफी है ये इसका उपाय होगा तो बकिल साब आप भी बैठ जाएगे ये सब अपना केस खुद लडेंगे जज साब मेरा बजूद खत्रे में है पर कैसे जज साब ये तो आपको पता ही होगा कि मैं टाइगर हूँ पर ये दोनों कहते हैं कि ये टाइगर है अच्छा अब तुम बताओ जज साब मैं असली टाइगर हूँ क्योंकि टाइगर जिंदा है तो क्या मैं मुर्दा हूँ मैं भी तो जिंदा हूँ तुझे दिख नहीं रहा तेज सामने कड़ा हूँ खामोश पहले इन्हें अपनी बात पूरी करने दो अब तुम बताओ जज साब मैं असली टाइगर हूँ मुझे टाइगर जिंदा है से कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये तो केवल मूवी के टाइगर है पर पूरी दुनिया जानती है कि मैं हूँ टाइगर टाइगर श्रॉफ चुप करो तुम डुपलिकेट हो मैं असली हूँ अरे नहीं मैं हूँ टाइगर टाइगर जिंदा है अरे तुम दोनों तो अभी अभी टाइगर बने हो मैं तो खांदानी टाइगर हूँ ओडर ओडर तुम्हारी टड़ी में पॉडर हम क्या यहां गुईया छिलने के लिए बैटे हैं जो लड रहे हो आपस में मैं तो बचपन से टाइगर हूँ तू क्या अपने आपको हीरो समझता है क्या हां अब लोग कहते हैं सब का मूँ थोड़ी बंद कर सकते हैं न ज्या अब लुटा हुआ शेर हूँ उंगली मत करो बरना जाग गया तो चीर फार दोंगा बस मैं एक जाखता हुआ टाइगर हूँ और चीर फाल करना हमें बच्पन में ही सिखा दिया जाता है मेरे बारे में इतना मत सोचो मैं दिल में आता हूँ समझ में नहीं इसलिए ठीक है मैं असली टाइगर नहीं हूँ ये हुई ना बात ओडर ओडर तुमारी चड़ी में डर्मी कुल्प ओडर ठीक है अब तुम दोनों बचे जजी साब मैं अपनी बात साबित करने के लिए कुछ सबूत पेश करना चाहता हूँ इजाजत है तो अब तु ये वता ये कौन सा देश है भारत अच्छा और यहां का राश्ट्रिय पसू कौन है टाइगर अच्छा और टाइगर कौन है तुम देख लिया जजी साब हाँ देख लिया यहां हुई तमाम बहस को मद्दे नजर रखते हुए यह अदालत इस पैसले पर पहुंची है कि आप ही असली टाइगर हो तो जल साब क्या मैं नकली हूँ नहीं तुम भी असली हो लेकिन तुम एक इंसानी टाइगर हो तो ठीक है टाइगर बॉस चलता हूँ अब मैं भी जरा बादलों से बात कर लूँ ओडर ओडर तुमारी चड़ी में पॉडर